हेलो फ्रेंड्स स्वागतिया आपका मेरे चैनल पिंकी होम कुकिंग लाइप में तो आज हम बनाएंगे स्वाधिष्ट रेसिपी आलू की रेसिपी तो चलू बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए आपे मैंने दो प्यास काट लिये हैं एक टमाटर काट लिया है मैंने में प्युक्रीच एक चम्मे दन्या पाउडर अदा चम्मी हम चम्माइब मिर्च पाउडर अदा चम्माइ छीर आदा चम्ममर कमगोडार जीर और यहां पह मैंने छे साथ अलू बाल लिया है इनका भी छिलका तो चलो गेस पर कड़ाई चड़ा दिया मैंने और एक चब मैं सर्सो का तेल डाल दिया इसमें तेल को गरम होने देंगे अच्छे से यह मारा तेल गरम हो गया है अब इसमें डाल रहे हूं मजीरा एक मिनिट तक इसको भी होने देंगे देखें यह भी हो गया है अब इसमें डाल दिया मैंने प्याज बिला देंगे इसको और प्याज का कलर थोड़ा चेंज होने तक पकाएंगे इसको कि देखिए दो मिनिट बाद में प्याज का कलर चेंज हो गया है अब इसमें डाल देंगे हरी मिर्च कि इसको भी मिला देंगे इसके साथ में एक मिनिट बाद ये भी हो गया है इसमें डालरी में टमाटर टमाटर को थोड़ा सा सोप टोलें तक इसमें पकाना है हमें इस सारे मसाले एक बतर में डाल लेंगे नमक धनिया हंदी पावडर और लाल मिच पावडर इस सबको एक बतर में डाल के थोड़ा सा पानी डाल लेंगे इसमें और मिला लेंगे इसको एसे मसाला डालने से हमारे मसाले जलेगी भी नहीं और अच्छे से पकेंगे तो यह मसाला डाल दिया मैंने मसाले से अच्छे से पानी मुबाल आ गया है मसाले में मसाले से तेल उपर आने तक पकाना है हमें अच्छे से हमारा ओइल जो है मसाले से उपर आ गया है अभी थोड़ी देर और पकाना इसको अच्छे से पक गया है अब इसमें डाल देंगा मेंगी मसाला मिला देंगी इसको भी अब इसमें डाल देंगे हम आलू हमारे उबले आलू को मैंने 2-3 साइज में कट कर लिया है जा देंगे इसको अब इसमें पाने डाल देंगे हम अब इसमें पाने डाल देंगे और उपर से चंकी चाट मसाला डाल दिया मैंने तो यह देखे हमारे सब्ची में जो है वबाल आ गया है अब इसको पांच मिनिट के लिए और पकाना है चाट मसाले से हमारे सब्ची के जो स्वाद है वह बहुत अच्छा आता है पांच मिनिट बार हमारे सब्ची बन के तयार है तो इसमें मैंने डाल दिया है धनिया गरम मसाला मिला देंगे इसको कर देंगे बन हमारी स्वादिष्ट रेसिपी आलू की सब्जी बन के बिल्कुल तयार है आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज लाइक करें सेयर करें सस्क्राइब करें झालो जूजः कर दो प्लाई कर दो दोएको कि सब्सक्रा जूख दो जब प्लाई झाल